Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे question number third, simplify the following. ये है worksheet थर्ड। तो कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, पहले भी हम लोग सिंप्लीफाई कर चुके हैं, इसके पहले के जो क्वेश्चन थे उसमें। तो यहाँ पे सेम हम लोग रूल अप्लाई करेंगे। ओके, तो अभी एक बार फिर से हम रिमाइंड करा कर लें कि ये देखिए हमारे पास है पहला बाइनोमियल, ओके, ये है दूसरा बाइनोमियल, ठीक है। चूँकि क्यों बाइनोमियल है तो आप देख लीजिए इसमें दो टर्म्स हैं, टू टर्म्स हैं, है ना, ये टू एक्स और ये माइनस थ्री वाई, ये हमारे टू टर्म्स हैं, तो ये बाइनोमियल हो गया। हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, फिर यहाँ पर देखिए प्लस दिया हुआ है, ओके, प्लस है, इसके बाद फिर से यहाँ एक बाइनोमियल है और फिर एक बाइनोमियल है। कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये जो फर्स्ट बाइनोमियल है इसके फर्स्ट टर्म से हम लोग दोनों ही टर्म को मल्टीप्लाई करेंगे, किसका, सेकेंड बाइनोमियल का, ओके। और जो, तो आइए पहले ये कर लेते हैं, उसके बाद हम आगे करेंगे। तो आप देखिए यहाँ पे हम डायरेक्ट करना चाहेंगे, ओके, तो टू एक्स का मल्टीप्लिकेशन होगा थ्री एक्स से। तो आप देखिए जो कोफिशिएंट है उसको कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई करना है, तो टू थ्री जा क्या हो गया सिक्स, यहाँ पे क्या है एक्स, यहाँ पे एक्स, तो क्या हो जाएगा एक्स का पावर टू, क्लियर। आप देखिए टू एक्स का मैंने फर्स्ट टर्म से कर लिया, टू एक्स का हमको वाई से करना पड़ेगा। तो यहाँ पे कोफिशिएंट आपको वन दिख रहा है, ओके, कुछ नहीं है तो वन दिख रहा है, इसका मतलब वन और टू मल्टीप्लाई होंगे तो क्या आएंगे हमारे पास टू, ओके, यहाँ पे प्लस, यहाँ पर भी प्लस, तो आपको क्या मिलेगा प्लस, तो यहाँ पे एक्स वाई आएगा, समझ गए। आगे देखिए हम क्या करेंगे सेकंड स्टेप पे, ये जो थ्री वाई है इससे हम मल्टीप्लाई करेंगे दोनों ही टर्म में। तो आगे हम मल्टीप्लाई कर लें, तो माइनस है यहाँ पे, माइनस और ये प्लस, तो माइनस प्लस क्या होगा माइनस होगा, थ्री थ्री जा क्या हो गया नाइन, वाई और एक्स, तो यानी कि एक्स वाई लिखना है। चलिए फिर हम यहाँ करेंगे थ्री वाई का किससे, वन वाई से, तो वन और वाई मल्टीप्लाई हो क्या होंगे, वन और यहाँ थ्री मल्टीप्लाई हो क्या होंगे हमको थ्री मिलेंगे, ओके थ्री लिखिए, और ये प्लस और ये माइनस क्या मिलेगा माइनस, यहाँ पे क्या होगा y to the power two, क्यों, चूँकि यहाँ पे वन पावर, यहाँ पे वन पावर। ये देखिए ये जो पार्ट है आपका मल्टीप्लिकेशन हो चुका, ओके, यहाँ से यहाँ तक में आपका ये पार्ट कंप्लीट हो गया। अब हमारे पास है सेकेंड पार्ट, ये देखिए, ओके, ये सेकेंड पार्ट है, हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे। तो आइए हम यहाँ पे प्लस साइन दे दें चूँकि प्लस है। अब हमको क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट टर्म मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो x को x से कीजिए, आपको क्या मिलेगा एक्स स्क्वायर, फिर x का आप y से कीजिए, चूँकि यहाँ माइनस है और यहाँ प्लस, तो माइनस करना है एक्स वाई, क्लियर। इसके बाद क्या कीजिए, टू वाई है, टू वाई को आप x से मल्टीप्लाई कीजिए तो आपको क्या मिल जाएगा, यहाँ पे टू एक्स वाई मिल जाएगा। फिर आप इसको y से मल्टीप्लाई कीजिए तो क्या मिलेगा, माइनस में टू वाई स्क्वायर, ओके, ये सभी का मल्टीप्लिकेशन हो गया। अब हमारा नेक्स्ट काम क्या है ना, लाइक टर्म को देखना है, ओके, लाइक टर्म कौन कौन है, है ना, उसको हमको चेक करना है और उसको क्या करना है, ऐड या सब्ट्रैक्ट। तो आइए हम लोग चेक करते हैं। तो हम लोग पहचान लें, ये देखिए एक्स स्क्वायर यहाँ पे है, एक्स स्क्वायर यहाँ पर है और कहाँ है, कहीं नहीं है। तो ये हो गया लाइक टर्म। तो अभी है ना इसको आप ऐड कीजिए, यहाँ पे प्लस वन आपको दिख रहा है, यहाँ पे प्लस सिक्स है, तो क्या हो गया, ये हो गया प्लस में seven x square. Clear, same sign होने पे ऐड कर देना है और डिफरेंट साइन होने पे क्या करिएगा आप, सब्ट्रैक्ट कर दीजिएगा। ओके, ये लर्न रखना है आपको। तो आइए अब हम देखते हैं एक्स वाई। तो एक्स वाई कहाँ कहाँ पर है उसको हम मार्क कर लें। तो ये हमारे पास एक्स वाई, एक्स वाई और फिर कहाँ है एक्स वाई और ये एक्स वाई। ओके, मार्क हो गया। देखिए जो सेम साइन होगा उसको ऐड कर देना है। तो ये प्लस है, प्लस टू, चलिए और प्लस टू, ये क्या हो गया हमारे पास प्लस फोर एक्स वाई। ठीक है, अब देखिए हमारे पास ये माइनस में है और ये माइनस में है, तो ये माइनस में है तो इसको हम ऐड करेंगे एक साथ। तो माइनस नाइन और माइनस वन यहाँ पे है आपका, तो क्या हो गया माइनस टेन। ओके, ध्यान दीजिए ये इम्पोर्टेंट है, माइनस टेन। अब देखिए ये हो गया डिफरेंट साइन, तो आप क्या करिएगा, अब आप ना इसको डिफरेंस ले लीजिए। तो डिफरेंस कैसे लीजिएगा, या फिर आप कीजिए यहाँ पे आप एक बार लिख लीजिए, एक स्टेप और आगे बढ़ लीजिएगा। ओके, तो आपको डिस्टर्ब ना होगा, है ना। हम चाहे तो एक ही स्टेप में कर दें, लेकिन एक स्टेप आप लिख लीजिए। पहले प्लस वाले को आपने ऐड कर लिया, फिर आपने माइनस वाले को ऐड कर लिया। ओके, ध्यान दीजिएगा। फिर आप देखिए हमारे पास बच क्या गया, ये वाई स्क्वायर और ये वाई स्क्वायर। ओके, तो यहाँ पे माइनस, यहाँ पर भी माइनस, सेम साइन, ध्यान रखिएगा, same sign. Okay, same sign होने पर आपको ऐड करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो यहाँ पे क्या है माइनस थ्री, यहाँ पर क्या है माइनस टू, ऐड कर लीजिए, क्या हो जाएगा minus five y square. Okay, समझ गए। तो अब इसको फिर हम आगे फर्दर यहाँ पे करेंगे। आइए तो एक स्टेप और हम चलेंगे। ये देखिए एक्स स्क्वायर, यहाँ पे प्लस माइनस दोनों लाइक टर्म है, है ना। तो प्लस माइनस में क्या करना है आपको, सब्ट्रैक्ट करना है। डिफरेंट साइन होगा तो आप क्या करेंगे बता दीजिए, डिफरेंट साइन होने पे आपको सब्ट्रैक्ट करना है, याद रखिएगा। ओके, तो चलिए यहाँ पे प्लस और माइनस, आप इसको माइनस कर लीजिए, तो टेन और फोर का डिफरेंस कितना होगा, सिक्स होगा। ओके, सिक्स वाई। अब प्रश्न है कि ये प्लस होगा कि माइनस होगा, तो यहाँ देखिए अभी आप टेन बड़ा है कि फोर बड़ा है, तो टेन आपका बड़ा है, टेन का साइन क्या है माइनस, तो आप माइनस दीजिए। ओके, ये ध्यान रखिएगा कि जिसका मैग्नीट्यूड बड़ा होगा, जिसका मैग्नीट्यूड बड़ा होगा उसका हम लोग साइन देंगे। ओके, चलिए अब यहाँ पे फाइव वाई स्क्वायर को आप नोट कीजिए, ये आपका कंप्लीट आंसर होगा। ओके, समझ गए।
तो अगला क्वेश्चन देखिए हमारे पास है सेकंड नंबर, आ, फिर से वही है, सेम है, ओके, लेकिन यहाँ पे आपका प्लस साइन था, अब यहाँ पे क्या है ना आपका माइनस साइन है। ओके, चलिए हम मल्टीप्लाई करेंगे, सेम वही ट्रिक अप्लाई करेंगे। तो अभी आप ऐसा कर लीजिए, आप चाहे तो इसको फॉर्मूला पे सेट कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्ट आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो फॉर्मूला पे आप कर लें तो भी ठीक रहेगा, यहाँ पे आपका फॉर्मूला सेट हो जाएगा, है ना। वो फॉर्मूला क्या सेट होगा मैं आपको लिख दूं। जैसे अगर हमारे पास रहता है a plus B into A minus B, ध्यान दीजिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, A square minus B square. ये आपका फॉर्मूला है, आप इसको ज़रूर से लर्न कीजिए, है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। ओके, तो अभी आप देखिए यहाँ पे ए के जगह क्या है आपका one by seven x, B के जगह क्या है आपका वन है, और यहाँ पे फिर ए के जगह है वन बाई सेवन एक्स और बी के जगह है वन। देखिए ये फॉर्मूला में बिल्कुल सेट हो रहा है, A minus B into A plus B, क्या है, A minus B into A plus B, मतलब A square minus B square. Okay, तो आप इसको फॉर्मूला यूज करके लिख सकते हैं, या तो फिर आप डायरेक्ट अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो भी आपका काम हो जाएगा। ओके, दोनों ही तरह से आप इसको कर सकते हैं। क्योंकि हम लोग डायरेक्ट मल्टीप्लाई करके कर चुके हैं तो हम चाह रहे हैं कि आपको यहाँ पे एक फॉर्मूला के अनुसार आपको बता दें। तो आइए पहले हम फर्स्ट पार्ट को कर लेंगे, फिर सेकंड पार्ट को करेंगे। तो फर्स्ट पार्ट में हम मल्टीप्लाई करेंगे सीधा ही। तो अब देखिए यहाँ पे हमको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा टू बाई थ्री एक्स को किससे, थ्री बाई टू एक्स से। तो आइए हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो आप ध्यान रखिएगा, नोमिनेटर का नोमिनेटर से मल्टीप्लाई करना है, डेनोमिनेटर का डेनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करना है। ओके, क्लियर है। तो आप देखिए टू थ्री जा क्या हो गया सिक्स, और यहाँ पे टू थ्री जा क्या हो गया सिक्स। ओके, एक्स और एक्स मल्टीप्लाई होके एक्स स्क्वायर। ओके, समझ गए। अभी देखिएगा हमारे पास ये पहला स्टेप हो गया। दूसरा स्टेप आप आ जाइए इधर, यहाँ पे देखिए हमारे पास क्या होगा थ्री सिक्स और टू, ये देखिए इसके नीचे वन है तो डेनोमिनेटर में वन है तो हम नोमिनेटर को नोमिनेटर से मल्टीप्लाई करेंगे। सिक्स टू जा क्या होगा ट्वेल्व, तो आप लिखिए ट्वेल्व, और वन थ्री जा क्या हो गया आपका थ्री, तो आप थ्री लिखिए। यहाँ पे कोई भी वेरिएबल नहीं है तो आप एक्स लिख दीजिए। ओके, समझ रहे हैं ना क्या हो रहा है। चलिए इधर आइए, यहाँ पे कीजिए। तो आप देखिए इसके नीचे वन है, फोर के नीचे वन है, तो फोर थ्री जा क्या हो गया ट्वेल्व आप लिखेंगे, और यहाँ पे टू वन जा क्या हो गया टू लिखेंगे एक्स। ओके, फिर चलिए आप इसका यहाँ से मल्टीप्लाई कीजिए, तो सिक्स फोर जा क्या हो गया ट्वेंटी फोर। ओके, और वन वन जा क्या हो गया वन, तो वन को आपको लिखना नहीं है नीचे। आप यहाँ पे कैंसिल कर दीजिए, ये देखिए सिक्स से सिक्स कैंसिल हो जाएगा वन, ये थ्री से ट्वेल्व कैंसिल होगा फोर, यहाँ पे टू से ट्वेल्व कैंसिल होगा सिक्स, यहाँ पे तो कुछ है नहीं। चलिए ये आपका फर्स्ट पार्ट हो गया। अब सेकेंड पार्ट आइए, सेकेंड पार्ट में यहाँ पे हमने माइनस किया, ओके माइनस किया और ये फॉर्मूला में सेट हो रहा है तो हम फॉर्मूला बना देंगे। क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे A square minus B square. तो देखिए यहाँ पे माइनस है ना, जब भी आपको बीच में माइनस पड़े तो आप क्या कीजिएगा, एक मिडिल ब्रैकेट दे दीजिएगा। ओके ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, है ना। तो ये हो गया हमारे पास ए का स्क्वायर यानी वन बाय सेवन एक्स का होल स्क्वायर किए, माइनस ये हमारे पास बी, बी के जगह वन है, वन का स्क्वायर। अब यहाँ पे ब्रैकेट को हम कर दिए क्लोज, समझ गए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिए ये क्वेश्चन। ओके अब यहाँ पे हमको क्या मिला है वन, तो वन को तो हम लिखेंगे नहीं, सीधा एक्स स्क्वायर लिखेंगे। यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे फोर एक्स, ओके और यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे सिक्स एक्स और यहाँ क्या होगा ट्वेंटी फोर। चलिए अब बताइएगा वन का स्क्वायर क्या होगा, वन होगा। ये पहले आप ब्रैकेट लगा दीजिए यहाँ पे, ओके लगा दिए ब्रैकेट। चलिए वन का स्क्वायर क्या होगा वन, सेवन का स्क्वायर क्या होगा फोर्टी नाइन और एक्स का स्क्वायर क्या होगा एक्स स्क्वायर। क्लियर, माइनस कीजिए, माइनस कीजिए, वन का स्क्वायर क्या होगा वन, ये ब्रैकेट आप बंद कर लीजिए। अब देखिएगा अगला स्टेप आपका क्या होने वाला है। यहाँ पे एक्स स्क्वायर कहीं है क्या, यहाँ पर है आगे जा कर के, ओके तो हम उसको अभी ऐड करेंगे, अभी रहने दीजिए। ओके एक स्टेप और आगे लेना होगा। ये देखिए सिक्स और ये फोर सेम लाइक टर्म है, यहाँ पे एक्स का पावर वन, यहाँ पे एक्स का पावर वन, तो सिक्स और फोर आपका ऐड हो जाएगा, क्या हो जाएगा यहाँ पे टेन, ध्यान दीजिए टेन एक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके इसके बाद ये हमारे पास क्या हो गया ट्वेंटी फोर। चलिए अब ये देखिए ये पार्ट, ये जो आप ब्रैकेट आप दिए हैं यहाँ पे माइनस साइन है, इस माइनस से मल्टीप्लिकेशन होगा, ध्यान दीजिएगा। ओके तो जब माइनस से मल्टीप्लिकेशन होगा तो ये ब्रैकेट आपका हट जाएगा, तो आपके पास क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा one by forty nine x square और ये माइनस और ये माइनस मल्टीप्लाई होकर प्लस होगा। ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आप ध्यान दीजिए। ओके माइनस माइनस प्लस होकर के क्या आपको मिल गया वन। ओके तो अभी आप देख लिए प्लस वन आपको आ गया और ये ब्रैकेट आपका हट चुका है। अब आप देखिए क्या होगा। सो ये हमारे पास एक्स स्क्वायर है और ये हमारे पास एक्स स्क्वायर है। ओके एक आपका माइनस में है, दूसरा आपका प्लस में है, तो आप क्या करिएगा यहाँ पे डिफरेंस लीजिएगा दोनों का। ओके तो डिफरेंस आप कैसे निकालिएगा, आइए हम इधर करके देखेंगे यहाँ रफ पे। ओके तो ना आप देखिए हम इसको और ये को यहाँ पे लिख रहे हैं। ओके, देखिए ये हमारे पास है एक्स स्क्वायर और ये माइनस में है one by one by forty nine, तो हम इसको लिख सकते हैं x square by forty nine. ध्यान दीजिए, ओके, एक्स के नीचे हम वन लिख सकते हैं, हम एलसीएम लेंगे दोनों का तो हमको क्या मिलेगा फोर्टी नाइन। वन से डिवाइड करेंगे फोर्टी नाइन को फोर्टी नाइन मिलेगा, फोर्टी नाइन से एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई करेंगे क्या मिलेगा फोर्टी नाइन एक्स स्क्वायर। ध्यान दीजिए, ओके, और ये ध्यान दीजिए कि यहाँ पे फोर्टी नाइन से फोर्टी नाइन को डिवाइड करेंगे तो वन मिलेगा, वन से एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर। ओके, अब आगे देखिए क्या होता है, forty nine x square minus one x square that is forty eight x square और डिवाइड में कितना फोर्टी नाइन। तो ये आप समझ गए कैसे हो रहा है। ओके, मैं आपको यहाँ पे रफ में करके दिखा दिया हूँ। अब देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे ना, ये जो अपना है one by forty nine x square minus में, ओके, और ये हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस में, ये दोनों मिल करके हमारे पास क्या आ गए, ये देखिए हमारे पास आ गए forty eight x square divide by forty nine. और ये देखिए ये दोनों हो चुका है। अब हमारे पास x वाला टर्म है तो प्लस में आप यहाँ पे लिखिए टेन एक्स, ओके, और ये ट्वेंटी फोर प्लस वन दोनों ऐड होकर के क्या हो जाएंगे ट्वेंटी फाइव। तो ये हमारा हो गया फाइनल आंसर। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अब ध्यान दीजिए, ओके। तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ये हमारे पास है, अब इसी तरह से सेम हो बनेगा। तो आइए हम फर्स्ट टर्म को मल्टीप्लाई कर लेते हैं यहाँ पे सेवन से। तो सेवन सेवन जा क्या हो गया फोर्टी नाइन ए बी सी होगा, और फिर इसका आप यहाँ से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो ये माइनस ये प्लस माइनस हो गया सेवन बी, पहले तो ये लिखिए, फिर बी, बी का पावर वन और यहाँ पर वन, तो क्या हो गया टू, और सी, सी का पावर भी टू होगा, यानी सी स्क्वायर हो गया। ओके, अब सेकेंड स्टेप लीजिए, यहाँ से मल्टीप्लाई कीजिए तो प्लस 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 हो रहा है सेवन बी स्क्वायर। फिर आप सेकंड कर लीजिए तो आप देखेंगे यहाँ पे माइनस यहाँ पे प्लस, क्या मिलेगा माइनस, तो ये हो गया हमारे पास बी का पावर थ्री, क्यों, चूँकि यहाँ वन यहाँ पे टू, थ्री हो गया ऐड करने पर, और ये बी आ, ये सी हो जाएगा। ओके, तो ये आपका फर्स्ट टर्म हो गया, यहाँ से यहाँ तक फर्स्ट पार्ट आपका कंप्लीट हो गया। आइए सेकंड पार्ट को करते हैं। तो यहाँ पे सी है, सी से आप मल्टीप्लाई कर लीजिए तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा प्लस में two B Q C. Okay, फिर सी से आप वहाँ मल्टीप्लाई कीजिए आपको मिल जाएगा प्लस, यहाँ पे plus minus minus nine A B और ये सी। ओके, ये मल्टीप्लिकेशन हो गया। अब चेक कीजिए कहाँ कहाँ पे लाइक टर्म्स हैं, जहाँ जहाँ लाइक टर्म्स हैं उसको आप ऐड कीजिए या सब्ट्रैक्ट कीजिए। तो ये हमारे पास ए बी सी, ये हमारे पास ए बी सी, क्लियर देख लिए। तो A B C A B C यानी लाइक टर्म्स हो गए। अभी ना एक एक प्लस में एक माइनस में हम क्या करेंगे, डिफरेंस लेंगे। तो आप देखिए यहाँ पे 49 यहाँ पे 9 है, तो डिफरेंस क्या होगा, 40 होगा। और मैग्नीट्यूड किसका है ज़्यादा, 49 का प्लस में है तो प्लस रहेगा, तो ये हो गया plus forty A B C, ये दोनों आपका हो गया। नेक्स्ट आपका है यहाँ पे B square C square, check कीजिए कहीं पर है क्या, नहीं, बी स्क्वायर सी स्क्वायर कहीं पर नहीं है, बी स्क्वायर कहीं पे है, नहीं है, छोड़ दीजिए। आप देखिए आपके पास B Q C, B Q C, okay, ये हमारे पास लाइक टर्म्स हैं। तो अभी ना यहाँ पे देखिए एक आपका माइनस में है, एक आपका प्लस में है, तो इसका कोफिशिएंट कितना, माइनस वन, और इसका कोफिशिएंट कितना, प्लस टू, तो माइनस वन प्लस टू क्या होगा, प्लस वन होगा। ओके, चूँकि डिफरेंट साइन है तो डिफरेंट साइन में हम लोग लेते हैं क्या, माइनस लेते हैं। ओके, माइनस कर लिए तो यहाँ पे क्या मिल गया, वन, तो प्लस में तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, प्लस में लिखेंगे बी क्यू सी। ओके, तो ये हमारे पास हो जाता है प्लस में बी क्यू सी, एक आएगा, और ये सब जो बच गए आप इसको एज इट इज लिखिएगा। तो यहाँ लिखिएगा minus seven A B square C square plus seven B square. Okay, तो ये अपना हो गया फाइनल आंसर। चलिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम टाइप का है। ओके, सॉल्व करते हैं। तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, पहले कर लीजिए। तो P और P स्क्वायर मल्टीप्लाई को क्या हो गया, P Q हो गया, और P और ये Q स्क्वायर मल्टीप्लाई हो गया minus P Q square. Okay, चलिए इधर कीजिए, आपके पास हो गया यहाँ पर प्लस में P स्क्वायर क्यू, और फिर यहाँ पे हो जाएगा आपका Q माइनस में Q का पावर थ्री। चलिए ये आपका फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो गया। सेकेंड पार्ट में आइए। सेकेंड पार्ट में यहाँ पर हम देखेंगे P का P स्क्वायर से मल्टीप्लाई हुआ plus plus plus, okay P Q. आगे देखिए P का Q स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे प्लस यहाँ पे प्लस, क्या होगा, प्लस। ओके, ये क्या हो गया, पी क्यू स्क्वायर। ओके, चलिए इधर आइए, यहाँ पे कर लीजिए आप। तो यहाँ पे माइनस यहाँ पे प्लस, क्या हो जाता है, माइनस पी स्क्वायर क्यू। ठीक है, चलिए इधर आइए, यहाँ पे हम कर ले, ये माइनस और ये प्लस, माइनस हो गया, और ये क्या है हमारे पास, क्यू और Q to the power two है, तो ये हो गया Q to the power three. क्योंकि मल्टीप्लिकेशन में पावर ऐड होता है अगर वो सेम वेरिएबल है तो। अब आगे हम करेंगे तो हमको सेम टर्म को यहाँ पहचानना है। तो यहाँ पे देखिए ये p to the power three है और ये p to the power three है, दोनों ही प्लस में है, तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास two p to the power three. Okay, आगे हम देखेंगे p q square, p q square कहाँ कहाँ है, तो पी क्यू स्क्वायर यहाँ पर है और पी क्यू स्क्वायर यहाँ पर है, और कहीं पर है नहीं, एक प्लस में है एक माइनस में है। डिफरेंस लेंगे, कोफिशिएंट कितना यहाँ पे वन, यहाँ पे कोफिशिएंट वन, मतलब इसका डिफरेंस जीरो आएगा, तो जीरो आएगा तो आप इसको कैंसिल कर दीजिए। ओके, आगे देखिए पी स्क्वायर क्यू कहाँ कहाँ है, यहाँ पर है और कहाँ है, यहाँ पर है, एक आपका प्लस में एक आपका माइनस में, डिफरेंस लेना है, कोफिशिएंट कितना है वन, यहाँ पे क्या है कोफिशिएंट वन, दोनों का डिफरेंस जीरो आएगा, मतलब ये आपका कैंसिल हो जाएगा, आप इसको कैंसिल कर दीजिए। अब देखिए ये हमारे पास है q to the power three, ये हमारे पास है q to the power three. Okay, यहाँ पे माइनस साइन, यहाँ पर भी माइनस साइन, सेम साइन है, सेम साइन आने पर क्या करेंगे, ऐड करेंगे। ओके, तो आप ऐड कर लीजिए, तो यहाँ पे कोफिशिएंट वन, यहाँ पे कोफिशिएंट वन ऐड किए, आपको क्या मिला टू। तो जो ऐड करने के बाद वही साइन देना है जो दोनों का साइन है, तो माइनस साइन है तो माइनस दीजिए, और ये क्या हो गया two q to the power three. अब देखिए हमारे पास ये क्या हो जाता है, ये हमारा अगला स्टेप में आंसर, आप चाहे तो यहाँ पे टू को आप कॉमन कर लीजिए, ओके, या नहीं भी करेंगे तो भी आपका आंसर करेक्ट है, आप ध्यान दें। ओके, तो आप ये बुक में आंसर यहीं तक छोड़ दिया है। ओके, तो अभी ना आप ये भी कर सकते हैं, आप यहाँ भी रख सकते हैं, तो ये आपका फाइनल आंसर हो जाता है। तो अगला क्वेश्चन है फिफ्थ नंबर। ओके, इसको भी हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर सेम होगा लेकिन थोड़ा एक क्वेश्चन लेंदी है, तो कोई बात नहीं, हम इसको कर लेते हैं। आइए अभी देखिए हम क्या करेंगे ना, आ, सेम करेंगे जैसे हम लोग मल्टीप्लाई किए थे। तो अब यहाँ पे x का आप थ्री से कर लीजिए, तो आपके क्या पास क्या मिल जाएगा, ये माइनस में ये प्लस में क्या हो जाएगा, minus three x to the power two. Clear, समझ गए क्यों हुआ। फिर आगे यहाँ पर इसको कर, कर लीजिए मल्टीप्लिकेशन, तो एक्स वाई, तो माइनस में आपको मिलेगा एक्स वाई। ओके, फिर आप इधर से कर लीजिए, तो माइनस प्लस माइनस, और ये हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स एक्स वाई। ओके, फिर यहाँ से आप कीजिए इसका मल्टीप्लिकेशन, आपको क्या मिलेगा, आप देखिए माइनस प्लस माइनस क्या हो जाएगा two y to the power two. Okay, complete. अब देखिए ये हमारे पास है थर्ड सेकेंड टर्म है ना, ये तो फर्स्ट टर्म हो गया, यहाँ से यहाँ तक कर लिए, ये हमारे पास सेकेंड टर्म है और ये है थर्ड टर्म। आइए तो अभी यहाँ पे माइनस है तो आप माइनस दीजिए, और जब भी माइनस रहता है तो आप ब्रैकेट लगा दीजिए, मिडिल ब्रैकेट। ओके, और यहाँ पे आप लिख दीजिए एक्स एक्स प्लस वाई, ओके, और ये हो गया हमारे पास एक्स माइनस वाई। अभी इसको रहने दीजिए, अभी हम कुछ नहीं किए, है ना, एज इट इज छोड़ दिए। चलिए आगे हम बढ़ेंगे यहाँ पे प्लस करके, तो आप इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए तो आपको क्या मिल जाएगा, एक्स और ये टू एक्स है माइनस में, तो यहाँ पे माइनस प्लस आपको माइनस होने वाला है, तो आप माइनस कर लीजिए, माइनस आपको हो गया two x to the power two, clear. फिर आप आगे लीजिए, ओके, तो यहाँ पे प्लस, यहाँ पे प्लस, तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे मिल जाएगा प्लस में एक्स वाई, ओके। फिर आप इधर से कर लीजिए तो आप देखिए क्या मिलेगा, माइनस और ये माइनस क्या हो गया, प्लस, और ये टू टू जा फोर एक्स वाई, ओके, समझ गए। फिर आगे ले लीजिए आप, तो आप देखिए यहाँ पे माइनस, यहाँ पे प्लस, क्या होगा माइनस, और ये टू यहाँ पे वन, तो टू वन जा टू, और वाई का पावर कितना हो गया टू। चलिए ये हो गया। अब आइए हमारे पास जो बीच का स्टेप है ना, ये देखिए बीच का टर्म है, ये फॉर्मूला में सेट हो जाएगा। और कौन सा फॉर्मूला में सेट हो जाएगा, तो अभी हमने सेकंड नंबर का सॉल्व किया था, उसमें हमने लिखा था कि ए प्लस बी अगर हो और मल्टीप्लाई हो ए माइनस बी से, तो ये हो जाता है A square minus B square, okay. तो हम इसी फॉर्मूला को यहाँ पे अप्लाई करेंगे। देखिए ए प्लस बी और ए माइनस बी है, तो अभी हम इस फॉर्मूला को यहाँ पे सेट कर देंगे। तो आइए अगला स्टेप हम देख लें। तो अगला स्टेप में अभी हम माइनस थ्री एक्स स्क्वायर को रहने देते हैं, ओके, रहने दीजिए। अगला देखिए ये एक्स वाई है, ये एक्स वाई है, सेम टर्म है, लाइक टर्म्स हैं, ये भी माइनस में, ये भी माइनस में, ऐड कर लीजिए तो सिक्स और यहाँ पे वह वन है, तो सिक्स और वन सेवन हो गए, साइन क्या रहेगा, माइनस का ही रहेगा, ये हमारे पास एक्स वाई आ गया। और यहाँ पर माइनस में टू वाई को अभी आप रहने दीजिए। चलिए अब आप क्या करिए, यहाँ पर माइनस कर लीजिए, ओके, और ये ब्रैकेट के अंदर अभी है, रहने दीजिए। चलिए देखिए A plus B into A minus B, तो ये हो गया हमारे पास A square minus B square, okay, और ये ब्रैकेट रहेगा अभी। अब यहाँ पर सेम आप देख लीजिए, आपको एक्स वाई और एक्स वाई का टर्म दिख रहा है, तो अभी ना आप माइनस टू एक्स स्क्वायर को रहने दीजिए, और अब आप क्या कीजिए, यहाँ पे फोर है और यहाँ पे वन है, तो क्या हो गया, फोर और वन कितना हो गया, फाइव, तो आप यहाँ पे लिखिए फाइव एक्स वाई, ओके, और इधर से आप लीजिए माइनस, माइनस में आपके पास क्या है, टू वाई स्क्वायर, समझ गए। आगे अब इस ब्रैकेट को हम हटाएंगे, इस ब्रैकेट को हम हटाएंगे, जब इस ब्रैकेट को हटाएंगे तो माइनस से क्या होगा, मल्टीप्लिकेशन। तो आइए एक स्टेप हम आगे और करते हैं, हमको यहाँ पे मिलेगा माइनस थ्री X square minus seven x y minus two y square, minus से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर और ये हो जाएगा प्लस वाई स्क्वायर। ध्यान दीजिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। ओके, ये आप समझ गए, ब्रैकेट टूटा है और ये मल्टी साइन चेंज हुआ है। फिर आपके पास है two x square plus five x y और ये माइनस में टू वाई स्क्वायर। समझ गए हैं। चलिए नेक्स्ट अब हम देखेंगे जो लाइक टर्म्स है उसको हम ऐड करेंगे। तो ये हमारे पास x square, x square, x square, सभी के सभी माइनस में है, तो सभी को आप ऐड कर दीजिए सिंपली। ओके, तो यहाँ पे कितना है वन, तो three plus one four, four plus two, ये क्या हो गया सिक्स, तो आपका माइनस में होगा, क्यों, चूँकि सभी के सभी माइनस में हैं तो minus six x square. Okay, समझ गए। चलिए अब दूसरा टर्म को हम चेक करते हैं, एक्स वाई, एक्स वाई यहाँ पर है और एक्स वाई यहाँ पर है, और कहीं तो नहीं है, नहीं, एक जगह आपको माइनस दिख रहा है, एक जगह आपको प्लस दिख रहा है। ओके, तो प्लस माइनस है तो आप क्या करिएगा, डिफरेंस लीजिएगा। तो सेवन और फाइव का क्या डिफरेंस हुआ, टू, तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पे टू एक्स वाई। साइन किसका देंगे, मैग्नीट्यूड किसका बड़ा है, सेवन का, क्या है माइनस में है, तो आप माइनस दे दीजिए। ओके, अब देखिए आपके पास रह गया वाई वाला टर्म, तो ये वाई स्क्वायर, ये वाई स्क्वायर और ये वाई स्क्वायर। देखिए यहाँ पर ये दोनों के दोनों आपके माइनस में हैं और ये आपके प्लस में है। ओके, तो पहले माइनस वाले को आप ऐड कर लीजिए तो आपको क्या मिल जाएगा, आपको मिल जाएगा two plus two that is four, तो आपका हो गया माइनस में फोर वाई स्क्वायर। ओके, और ये प्लस में है वाई, ये क्या है आपका प्लस में है वाई स्क्वायर। फिर से आप देखिए दोनों का डिफरेंस लीजिएगा तो आपको क्या मिल जाएगा, माइनस में थ्री वाई स्क्वायर। तो आपका आंसर क्या आ गया, minus three y square. Okay, तो ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। चलिए अब ये क्वेश्चन लास्ट है, उसके बाद अपना worksheet फिनिश हो जाएगा। तो हम सेम यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो आइए हम लोग करेंगे मल्टीप्लिकेशन। तो अभी देखिए आप क्या कीजिए, अभी आप फर्स्ट टर्म को कीजिए, उसके बाद सेकंड टर्म को कीजिएगा। तो आप देखिए यहाँ पे बीच में माइनस है, तो जब भी आपको माइनस दिखे तो आप मिडिल ब्रैकेट को यहाँ पे इंसर्ट कर दीजिए। ओके, कर दिए हैं। चलिए अब हम क्या करेंगे ना, पहले इसको मल्टीप्लाई करेंगे। तो आप ए को ए से मल्टीप्लाई कीजिए तो ए टू दी पावर क्या हो गया फोर। फिर आप यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लीजिए, आपको क्या मिल जाएगा, ये मिल जाएगा ए स्क्वायर और बी स्क्वायर। तो अभी आप सेकंड टर्म कर लीजिए, यहाँ से फिर आप इधर से मल्टीप्लाई कीजिए तो आपको क्या मिल जाएगा, ये हो जाएगा, आप देख लीजिए दोनों से करना पड़ेगा एक एक करके। तो ये हो गया मेरे पास ए स्क्वायर बी स्क्वायर, और यहाँ से आप कर लीजिएगा तो आपको मिल जाएगा b to the power four. Okay, अब यहाँ पे माइनस है, आप माइनस दीजिए और ये मिडिल ब्रैकेट को लगा दीजिए। ओके, अब आप मल्टीप्लाई कीजिए, यहाँ से आपको मिल जाएगा A to the power four. फिर आप मल्टीप्लाई करेंगे आपको मिल जाएगा माइनस में b to the power four. Okay, यहाँ पे प्लस यहाँ पे माइनस, तो b to the power four. इधर आइए, यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर आपको ये ए का कर रहे हैं ना, तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर होगा। ओके, ए स्क्वायर बी स्क्वायर होगा। चलिए ये हो गया। आगे देखिए हमारे पास इधर से होगा तो ये हो गया ए, है ना, A square B square, clear. अब इधर से आइए, यहाँ पे माइनस, यहाँ पे minus plus b to the power four. Okay, समझ गए। अब देखिए यहाँ पर ना हमारे पास क्या हो रहा है, अब हम अगला स्टेप में बढ़ लेते हैं। ओके, तो अगला स्टेप बढ़ेंगे। आइए हम यहाँ पे देखेंगे a to the power four, ये देखिए आपका लाइक टर्म्स है। ओके, तो आपके ऐड होकर के क्या हो जाएंगे, यहाँ पे कोफिशिएंट वन, यहाँ पे कोफिशिएंट वन ऐड हो गया तो two a square b square, और ये हमारे पास b to the power four रहेगा। अभी माइनस रखिए और ये ब्रैकेट को अभी रखिए, ये हो गया a to the power four. यहाँ देखिए ये दोनों लाइक टर्म्स हैं हमारे, ये माइनस में ये माइनस में है, ऐड हो जाएंगे, क्या हो जाएगा माइनस में two a square b square. जब सेम साइन हो तो ऐड कर देना है, ध्यान रखिएगा, और साइन वही देना है जो रहता है। और ये बी टू दी पावर क्या हो गया फोर। एक स्टेप और लेंगे, आंसर आ जाएगा। तो अभी देखिए a to the power four plus a square b square, और ये हो गया हमारे पास b to the power four. चलिए आगे हम ब्रैकेट को आप तोड़ेंगे, ये ब्रैकेट को हटाएंगे तो माइनस से यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन होगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, ध्यान दीजिए। माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका प्लस में है, ये आपका माइनस में हो जाएगा। फिर ये आपका माइनस में है, ये क्या हो जाएगा प्लस में हो जाएगा, ए स्क्वायर और ये बी स्क्वायर। फिर आपके पास ये माइनस में प्लस में हो जाएगा, b to the power four. ये ब्रैकेट आपका हट चुका है। ओके, अब देखिए यहाँ पर क्या होगा अगला स्टेप में, a square a to the power four, a to the power four, minus plus cancel हो जाएंगे, b to the power four. Okay, और यहाँ पे, यहाँ पे देखिए थोड़ा मिस्टेक हो रहा है, ये हमारे पास यहाँ प्लस में था, ये हमारे पास माइनस में होगा। ओके, तो चलिए ये आपका कैंसल आउट हो गया। अब बच क्या गया हमारे पास, बच जा रहा है प्लस में ये टू ए स्क्वायर बी और ये two a square b, that is ये हो गया हमारे पास four a square b square. Okay, तो ये अपना फाइनल आंसर आ गया। तो यहाँ पर हम लोग कंप्लीट कर लिए worksheet 3 के सारे क्वेश्चंस को। So I hope this video lesson is helpful for you. So please like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.